नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का वाईफाई स्टडी 2.0 पर। मैं हूं Ankit Avasthi, आप हैं मेरे साथ में एक ऐसे सेशन पर चर्चा करने के लिए जो निश्चित ही आप लोगों को एक बड़ी दिशा देगा, सोचने का एक मौका देगा कि भारतीय रुपया कैसे अब इंटरनेशनल रुपीस बनने की कोशिश में पुरजोर तरीके से लगा हुआ है और लगते हुए उसे सफलता भी मिल रही है। तभी तो 35 से ज्यादा देश भारत के रुपए में यानी कि Indian Rupee में व्यापार करने में अपनी रुचि दर्शा रहे हैं। आज के सेशन में हम चर्चा करेंगे, क्योंकि इस विषय के ऊपर काफी दिन से बहुत सारा कंटेंट आ रहा है, तो हमने इसी वजह से कैसे भारतीय रुपया ग्लोबल करेंसी बनने जा रहा है इसके ऊपर आज के इस सेशन को प्लान किया है। आप जल्दी से इस सेशन को साझा कर दीजिए क्योंकि इसमें बहुत सारी जानकारियां आप लोगों के हिसाब से होने वाली हैं। फिलहाल के लिए कुछ कटिंग्स हैं जिन्हें आप देखें कि bank look at possibility of rupee trade with Bangladesh African nations. आप यहां देख सकते हैं about 35 countries shown interest in rupee trade mechanism. Financial Express की आप खबर देख सकते हैं। एक्सप्लेन्ड लिया है टाइम्स ऑफ india ने कि how the Indian rupee is going global and drawing interest from more nations, Indian rupee settlement mechanism draw interest from more nations. यानी ये तो सुर्खी बन चुकी है कि भारतीय रुपया अब बहुत जगह से डिमांड किया जा रहा है। और ये शुरुआत कहां से हुई, क्या कुछ हुआ, हमने आपको कब कब क्या क्या जानकारी दी, ये सारी बातें आज के सेशन में आपसे साझा की जानी है। भारतीय रुपया, भारतीय रुपया का महत्व तब बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा जब दुनिया के देश भारत के साथ व्यापार rupee में नहीं, आपस में भी व्यापार rupee में करने लग जाएं। ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं। अभी दुनिया का अधिकतम व्यापार डॉलर में होता है। कहा जाता है कि दुनिया के मैक्सिमम पेमेंट्स डॉलर में किए जाते हैं। मतलब समझे इसका एक बार, मतलब यह हुआ कि यदि आपको जर्मनी से सामान मंगाना है तो जर्मनी की करेंसी यूरो है, india की करेंसी rupee है, लेकिन फिर भी आप अपने rupee को पहले डॉलर में कन्वर्ट करवाएंगे, फिर डॉलर को आप जर्मनी भेजेंगे, जर्मनी वाला उस डॉलर को यूरो में कन्वर्ट कराएगा। मतलब समझे, एक देश से दूसरे देश में व्यापार की जो राशि है वो डॉलर है। डॉलर बदलता कहां है रुपए से डॉलर में? रिजर्व बैंक बदलती है, देश की बैंकें बदलती हैं। सर बहुत महंगा चल रहा है रुपया और डॉलर तो। जी हां, ये जो महंगाई है इसी को आप एक्सचेंज रेट कहते हैं कि एक डॉलर पिचासी रुपए का, एक डॉलर बयासी तिरासी रुपए का, ठीक है। ऐसे ही एक डॉलर कितने यूरो का, इस प्रक्रिया के माध्यम से गुजरते हुए व्यापार होता है। सर एक बात बताइए, व्यापार में तो वस्तु विनिमय होता है ना, कुछ खरीदा होगा कुछ बेचा होगा। मैंने कहा फिर भी पेमेंट तो करना होगा। उदाहरण के लिए जर्मनी से आपने ऑडी मंगवाई, ऑडी कार, कार मंगवाई, मर्सिडीज मंगवाई, बीएमडब्ल्यू मंगवाई, लग्जरी गाड़ियों के लिए जाना जाता है। आपने सामान के रूप में वस्तु मंगा ली, लेकिन अचानक आपको पता चलता है कि रुपया डॉलर के सामने गिर पड़ा।
मतलब कल तक अस्सी रुपए था, आज पिचासी हो गया। यानी कि जो अभी पचास हजार डॉलर की कोई गाड़ी आने वाली थी, अब आपको बावन हजार डॉलर खर्च करने पड़ेंगे या तिरपन हजार डॉलर खर्च करने पड़ेंगे, क्योंकि रुपया गिर चुका है। अब इस स्थिति में आपकी वस्तु स्वतः ही महंगी हो गई, अर्थात आपके इंपोर्ट्स महंगे हो गए, क्योंकि डॉलर के सामने रुपया खड़ा नहीं रह पाया। यह खबर हम आए दिन सुनते रहते हैं। अगर ऐसा ही रहे तो डॉलर कुछ करे या ना करे, भारत के बाजार को जरूर मारता रहेगा। कॉमन सेंस लगाइएगा, कुछ करे या ना करे, भारत के बाजार को जरूर मारता रहेगा। मतलब डॉलर किसी ना कार, किसी कारण से चढ़ जाएगा। अमेरिका के आंतरिक स्थितियां क्या चल रही हैं? अच्छा, मजेदार बात सोचिए, हमने क्या डॉलर से व्यापार अमेरिका से किया क्या? नहीं। तो फिर हमने तो जर्मनी से किया था ना सर। जर्मनी की करेंसी डॉलर नहीं है क्या? नहीं है। तो इसका मतलब डॉलर है अमेरिकी, व्यापार में भारत और जर्मनी के काम आ रहा है। इसका मतलब डॉलर बनकर बैठा है अमेरिका में, काम में आ रहा है दो देशों के बीच में। क्या रुतबा है भाई, और यही रुतबा तो हम भी चाहते हैं। शुरुआत कैसे होगी? शुरुआत तब होगी जब भारत खुद से रुपए में लोगों से व्यापार करना शुरू करेगा। अर्थात जर्मनी को भारत अगर बोल दे कि सुनो भैया, हम rupee में व्यापार करेंगे, यानी तुमको यूरो और डॉलर ये जो सिस्टम है ये बदलना होगा। अगर अपनी गाड़ियां हमें भेजनी है तो हमसे रुपया ले लो, हम rupee दे सकते हैं। तुम्हारे rupee को, हमारे rupee को अपने पास रख लो भैया, हमें गाड़ी भेज दो। सर सामने वाले देश ने मना कर दिया तो कोई बात नहीं, मत करो व्यापार, हम तो रुपए में ही व्यापार करेंगे। सर लेकिन आप सोचकर देखो, कल को उसे आपसे कोई जरूरत पड़ी तो? तो हमने क्या कहा, हम तो अड़ गए महाराज, दुनिया का सबसे बड़ा मार्केट है हम, हम अड़ गए कि बाजार बड़ा है, पैसा तो रुपए में ही देंगे भैया, धन तो हम रुपए में ही देंगे। तो बोले रुपए धन में दोगे तो इसका मतलब क्या हुआ भाई? इसका मतलब यह हुआ कि कुछ चाहिए तो हमको रुपए में ही, अब तुम लोग आपस में देख लो कि तुम्हें रुपए में कैसे काम करना है। सर ये तो बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाएगी मार्केट को। अरे दुनिया में मार्केट सब तरह का उपलब्ध है, ये हम बहुत पहले भाप गए थे। कब भाप गए थे भाई साहब? ये बात आरबीआई ने जुलाई 11 2022 में ही समझ ली थी कि यार कुछ भी करते नहीं है, धरते नहीं है, तेल हम खरीद रहे हैं सऊदी से, हमारे अकाउंट में से डॉलर खत्म हो जा रहा है, हैं? हम पता चल रहा है फर्टिलाइजर खरीद रहे हैं बेलारूस से, डॉलर हमारे अकाउंट में खत्म हो जा रहा है। यानी डॉलर हमारा नुकसान क्यों उठे भाई डॉलर से? हम रुपया छापते तो हैं बढ़िया से, क्या हमारे रुपए में ताकत नहीं है क्या? हमारे रुपए के बराबर वस्तु हमारे मार्केट में है? भाई किसी भी करेंसी की वैल्यू कैसे डिसाइड की जाती है कि उस रुपए में या फिर उस करेंसी के अनुरूप उस मार्केट में वस्तुएं हैं अथवा नहीं। Rupee क्या है? एक लीगल टेंडर है ना।
कोई भी धन या कोई भी जो मतलब करेंसी जिसको आप समझते हैं वो असल में है क्या? करेंसी एक सब्स्टिट्यूट है उसकी वजह से या उसके बराबर इक्विवेलेंट उस देश की मुद्रा का या फिर उसकी वैल्यू का। यूं समझिए मुद्रा तो खुद होगी वो वैल्यू का। उदाहरण के लिए ऐसे समझिए कि आपके गोडाउन में बहुत सारा अनाज भरा हुआ है, बहुत सारा गोल्ड भरा हुआ है, लेकिन आप बार्टर सिस्टम के माध्यम से वस्तुएं खरीद नहीं सकते ना कि साहब मैं 100 बोरी गेहूं भेज दूंगा, आप मुझे 4 जीन्स भेज देना, ये तो नहीं कहोगे ना। तो आपने अपने गोडाउन में गेहूं भर के रखा हुआ है, उसकी एवज में एक पर्ची काट दी, ऑथोराइज करने के लिए आपने आरबीआई के गवर्नर के साइन करवा दिए और उसने कह दिया कि हाँ भाई मैं, मैं अथॉरिटी हूं, मैं गारंटी देता हूं कि इतना अनाज है इसके पास कि कल को अगर तुम इसकी जगह से वस्तु मांगने आओगे तो ये वस्तु दे देगा। दैट मीन्स कोई भी देश जो सॉवरेन है, डेमोक्रेटिक है, अगर वो अनाउंस कर रहा है इस बात को कि मेरे पास में प्रॉपर मात्रा में वस्तुएं हैं, तो इसका मतलब वो वो देश जो है वो उसकी करेंसी पूरी तरह से वैलिड हुई ना। ये एक बात हम लोग समझ गए। हमने इस बात के ऊपर जुलाई 12 2022 में आरबीआई के माध्यम से international trade settlement in Indian rupees नाम से एक दस्तावेज जारी कर दिया। हमने कहा भाई आज से हम लोग कोशिश करेंगे कि यदि किसी को हमसे व्यापार करने में सहूलियत हो तो हम रुपए में करेंगे। ऐसे बहुत से देश थे जिनके पास डॉलर खत्म हो रखा था, लेकिन उनके पास खुद का सामान था। आप सोचकर देखिए, श्रीलंका खुद से बहुत बड़ी मात्रा में नारियल का तेल पैदा करता है, जूट पैदा करता है, अपने नेचुरल रिसोर्सेज पैदा करता है, लेकिन चूंकि डॉलर नहीं है तो ना तो किसी से कुछ खरीद पा रहा है ना बेच पा रहा है। समझ रहे हैं आप? ऐसी स्थिति में भारत ने कहा कि चिंता मत करो, हम हैं तुम्हारे साथ, जिनके पास डॉलर नहीं है उनके हम हैं। इंडिया इस मामले को समझ गया। बाकायदा प्रॉपर तरीके से हमने एक लेटर जारी कर दिया, जिनको चाहिए हमसे व्यापार कर लीजिए। हो गया साहब, क्या तरीके अपनाने होंगे, कौन आगे आएगा, न्यूज पढ़िए। हमने ये खबर कब की बताई है आपको? जुलाई के अंदर की खबर है ये, ठीक है, ये जुलाई की खबर है, जुलाई 11 की, और आप न्यूज उठा के देख लीजिए, हमने 5 महीने पहले आपको आरबीआई का फैसला करके ये न्यूज पढ़ाई थी। इसमें हमने बताया था कि डॉलर के स्थान पर रुपए में विदेशी व्यापार करेगा भारत। ये खबर है आपके साथ 5 महीने पहले साझा की हुई। आप सोचिए 5 महीने पहले ये बात डिसाइड हुई, परिणाम दिखाते हैं आपको। परिणाम ये हुआ, आज से 3 महीने पहले भारत के साथ rupee रियाल में वार्ता करने के लिए सऊदी आगे आ गया कि सर सुनिए, आप हमसे रुपया और रियाल में कर लीजिए, यानी हमारी भी करेंसी को थोड़ी वैल्यू दे दीजिए। बांग्लादेश ने कहा कि सर आप हमसे rupee टका में व्यापार कर लीजिए। इंडिया तो क्या कहने निकला था कि हम rupee में व्यापार करेंगे। इन लोगों को भी उम्मीद जगी कि यार हमारा भी पैसा चल सकता है, हमारे भी तो करेंसी के मुकाबले हमारे भी तो गोदाम में सामान भर के रखा हुआ है, हैं? बांग्लादेश ने इतना कॉटन भर के रखा हुआ है, सऊदी ने इतना तेल भर के रखा हुआ है, तो फिर डॉलर क्यों अपनाया जाए? Why not de dollarisation?
बड़ा पॉइंट है। यूएई ने कहा सब आइडिया तो बहुत बढ़िया आपकी आरबीआई का, बोले तो, तो आप हमसे दिरहम में व्यापार कर लीजिए। भाई साहब सब लोग लग गए। india ने कहा कंडीशन अप्लाई, देखेंगे किसके साथ क्या करेंगे, हम तो इंटरनेशनल ट्रेड Indian Rupee में करना चाहते हैं और हम चाहेंगे कि हमारा एक्सपोर्ट इंक्रीज हो, हम सबके साथ अलग-अलग लेवल पर बात करते रहेंगे लेकिन डॉलर को अपनाने से बचेंगे। जानकर खुशी होनी चाहिए, 35 देश इस समय लाइन में खड़े हैं, 30 से 35 देश एशिया से, स्कैंडिनेविया से, अफ्रीका से, जो भारत के साथ रुचि दर्शा रहे हैं कि सर हम आपके rupee में ही व्यापार कर लेंगे, आप हमारे साथ व्यापार कर लो बस। ऐसी क्या परिस्थितियां बनी, कैसे होता है ये व्यापार? बहुत आसान है। आसान तो केवल इतना है कि आपको Indian Rupee में ही पेमेंट लेना है और Indian Rupee में ही पेमेंट देना है। सर लेकिन हम तो इंपोर्ट बहुत ज्यादा करते हैं, सामने वाला इतने Indian Rupee का करेगा क्या? अरे तो यह आपकी सरकार की जिम्मेदारी है और देशों में भी जा जा करके उन देशों से कहे कि अगर आपको रुपये में वहां से पेमेंट मिले तो सामान भेज देना। पॉइंट को समझना आप, पॉइंट को समझना। पॉइंट यह है जनाब कि यदि मैंने आपसे यह कहा, कोई भी एक देश के लिए मैंने आपको यह कहानी समझाने की कोशिश की कि मान लीजिए इंडियन गवर्नमेंट ये बात निर्धारित करने की कोशिश करे, क्या निर्धारित करे? मैं एक्चुअली चाह, चाह रहा था कि बोर्ड का एक पेज चल जाए तो मैं आपको चीज बताऊं। ऐसे समझो, हम रहे india वाले, ठीक है, हमने रशिया से व्यापार कर लिया, <clears throat> किसमें कर लिया? rupee ही तो देंगे और rupee ही लेंगे, रुपया ही लेंगे। अब आपने कहा सर एक बात बताओ, हम तो बहुत सारा रुपया इनको देते, मतलब इनको बहुत सारा रुपया देते हैं क्योंकि हम तेल बहुत खरीद रहे हैं ना, हम तो व्यापारिक घाटे में रहते हैं, इनके पास तो बहुत बड़ी मात्रा में रुपया होगा हमारा। हमने कहा बिल्कुल होगा साहब, आपका रुपया इनके पास भर भर के है। तो सर अब क्या करेगा ये, इसको कैसे फायदा? कल को मान लीजिए कि इसको आपसे इतना सामान ही ना मंगाना हो तो, अरे कोई बात नहीं भाई, इस रुपया को रखे, इतनी देर में हम लोग india वाले कोशिश करते हैं। बोले क्या? दुनिया के बहुत सारे छोटू छोटू देशों से हम बात करने लग रहे हैं। क्या बात करने लग रहे हैं कि भाई किसी के पास भी रुपया पहुंचे ना, रुपया पहुंचे तो सामान देने से मना मत कर देना। बोले सर ये तो वैसी चीज हो गई जैसे भारत के हर राज्य के अंदर रुपया चलता है। बिल्कुल, आपने 35 देशों की एक टीम खड़ी कर दी और वो देश क्या कह रहे हैं कि सर एक काम करो रशिया वालों, आपको अगर हमसे कोई सामान चाहिए, जैसे क्यूबा आया, क्यूबा जो अमेरिका से वैसे ही खफा है, उसने कहा सर मेरी एक बात सुनोगे? बोले हाँ बता। बोले सर मैं ना आप लोगों के साथ व्यापार करना चाहता हूं। बोले पर डॉलर नहीं है मेरे पास। बोले चिंता क्यों करता है, ले रुपया पकड़, चीनी दे दे।
ध्यान से समझना, रुपया किसके पास पहुंच चुका था? रशिया के पास। हमने तेल ले लिया था, रुपये में दे दिया था। रशिया ने रुपये का क्या किया? इंडिया से तो वो उतना सामान नहीं खरीद पाया, कोई बात नहीं, क्यूबा के पास गया, चीनी के कटोरे के पास जाकर कहा कि सुन भाई, बोले हाँ मैं रुपया दे रहा हूं तेरे को, तू मुझे चीनी दे दे। बोले ठीक है सर। लो जी साहब, क्यूबा के पास पहुंच गया रुपया और इधर पहुंच गया चीनी, कोई बात नहीं। रूसिया ने कहा कि यार भाई मेरे पास ना थोड़ा सा पैसा और बचा है। बोले अच्छा। बोले अब क्या करें? बोले श्रीलंका के पास चलो। श्रीलंका के पास गए, हाँ भाई श्रीलंका वालों हमसे रुपया ले लो यार। बोले सर क्या दूं आपको, बताओ क्या पैक करना है? बोले यार तेरे पास बड़ी मात्रा में नारियल का तेल होता है। बोले हाँ। बोले यार मेरे को दे दे। बोले यार सर ये लो आप, ये नारियल का तेल ले लो। रशिया वाले गए बांग्लादेश के पास, क्या बांग्लादेश सुनो। बोले हाँ मेरे पास बड़ी मात्रा में रुपया है। बोले अच्छा तो? बोले यार तुम्हारे पास में बहुत बड़ी मात्रा में कॉटन पैदा होता है। बोले हाँ। तो बोले सर लो, हमने आपको बढ़िया बढ़िया वस्त्र पैदा करके दे दिए। हो गया व्यापार। कहां जरूरत पड़ी आपको डॉलर की? आपको वस्तु विनिमय तो करना था। पर बोले सर अब तो रुपया इनके पास आ गया, अब ये क्या करेंगे? अरे गजब बात करते हो। बांग्लादेश इंडिया के पास आया, सर मैं आपसे सबसे ज्यादा गेहूं खरीदता हूं। हाँ बोले तो? बोले मुझे गेहूं चाहिए। बोले ले ले सर, पेमेंट? बोले रुपए में कर दे, क्या दिक्कत है। बांग्लादेश खट से हमसे गेहूं खरीदने के नाम पर पेमेंट रुपए में कर दिया। कुछ समझे? क्यूबा, सर मैं आपसे क्या ले सकता हूं? <laughs> बोले तू तो सब कुछ ले सकता है, तेरे पास होता क्या है चीनी के अलावा? बोले सर दे दो फिर, ये रहा रुपया। श्रीलंका, मैं क्या ले सकता हूं? तू सब कुछ ले सकता है, तू पेट्रोल डीजल भी मुझसे ले ले यार, ये ले मेरे को रुपया वापस दे दे। आ गया हमारे पास रुपया, हो गया कंट्री स्टेबल। टेक्नोलॉजी समझ में आ गई। सरकार को क्या करना है फिर बताओ? ना केवल पेमेंट रुपए में करने हैं, बल्कि ऐसे देश छोटे छोटे नुमाइंदे बना के खड़े कर देने हैं जो कि दूसरे देश से भी रुपया में पेमेंट एक्सेप्ट कर सकें। अजी तभी तो Indian rupee इंटरनेशनल करेंसी बनेगी। हम लोग आपस में व्यापार rupee में करें ये तो समझ में आता है, लेकिन दुनिया भी व्यापार रुपए में करने लग जाए इसके लिए भारत सरकार प्रयासरत है। उम्मीद है आपको अब सारी बातें समझ में आ गई, और अगर आ गई हो तो थम्स अप करिएगा, चीजें समझ में आ रही हैं। तो इंडिया की बैंक जो है अब दुनिया भर के सेशंस के साथ, चीजों के साथ, एसोसिएशंस के साथ कनेक्ट हो रही हैं कि साहब हम लोग डॉलर जिनके पास नहीं है उनको भी तो वस्तुएं चाहिए, उनको हम ले जाकर कह रहे हैं कि आप तो आपस में भी रुपए में व्यापार करो, हम आपकी पूरी मदद करेंगे। ये देख लो, श्रीलंका आता है, 17 दिसंबर की खबर है, आज आप 20 दिसंबर को ये न्यूज सुन रहे हैं। Sri Lanka to use Indian rupee for international trade, मतलब समझे, भारत से नहीं अंतरराष्ट्रीय रूप से किसी को भी पैसा चाहिए व्यापारिक रूप से भारत के रुपए को आदान प्रदान में किया जाएगा।
अरे मजा आ रहा हो, गूजबम्स आ रहे हो, देश को देख के फीलिंग आ रही हो ना, तो इसी बात पे सेशन को शेयर कर दो यार। कितनी गजब चीज निकल के आ रही है। क्या श्रीलंका क्या बोल रहा है कि मैं तो दुनिया को भी पेमेंट, जो मैंने अभी हाल आपको चीजें समझाई कि भाई आपस में, अब जैसे कल को मान लो श्रीलंका के पास रुपया है, वो क्यूबा से कहता है कि भाई चीनी तोल दे यार, पैसा Indian Rupee में दे दूंगा, बोले दे दे। श्रीलंका ने कहा कि मेरे पास Indian Rupee है, रशिया वालों से कि सर मेरे को तेल दे दो, बोले ले ले। यानी कि श्रीलंका बोल रहा है कि मैं Indian Rupee को इंटरनेशनल करेंसी मानता हूं, इससे व्यापार करूंगा। बहुत बड़ा मास्टर स्ट्रोक है, काम कर गया ना, बहुत बड़ा। आप और ना खबर देखिए, 12 दिसंबर की खबर, Russia shipment under rupee settlement next week. रुपए में पेमेंट कर रहे हैं हम, रशिया का शिपमेंट आ रहा है india. india ने बेलारूस के साथ भी यही बात कर ली। हमने क्या कर लिया ना, बागियों को पकड़ लिया कि बेटा आओ और हमारे साथ जुड़ जाओ, हम तुमको साथ देंगे। बागी कौन? अरे जिनके पास एक तो डॉलर नहीं है और एक जो अमेरिका विरोधी हो रखे हैं। हमें तो व्यापार करने की छूट मिली हुई है, हमें तो कंडीशन अप्लाई वाली कंडीशन है हमारे साथ कि india जिसके साथ चाहे व्यापार कर सकता है। अब व्यापार कर सकता है तो बेलारूस, लुकाशेंको पुतिन के मित्र, एकदम घनिष्ठ मित्र, लुकाशेंको को क्या परमिशन मिल गई कि लुकाशेंको जाओ व्यापार कर लो। बोले किसके साथ करें? बोले india के साथ कर लो। कैसे? बोले तुमको india पेमेंट करेगा डॉलर की जगह rupee में। अरे सर कोई दिक्कत नहीं है, माल खरीद ले बस वो हमारा, और हमको जो चाहिए वो वो दे दे। बोले क्या दिक्कत है, तू फर्टिलाइजर भेज। <laughs> बेलारूस से कहा कि तू फर्टिलाइजर भेज। आपको जान के आश्चर्य होगा, साढ़े तीन सौ मिलियन डॉलर का फर्टिलाइजर लेते हैं हम उससे, पेमेंट हो जाएगा, क्या दिक्कत है। तो रशिया हो गया, श्रीलंका हो गया, बेलारूस हो गया, हमने सारे बागी इकट्ठे कर लिए। सर ये होता कैसे है, मतलब करना क्या होता है? अरे मैंने पहले भी बताया आप लोगों को, नास्त्रो और वास्त्रो दो प्रकार के अकाउंट होते हैं, वो बताएंगे आपको। सारा काम वॉस्त्रो अकाउंट से है। जिस भी देश को भारत के साथ व्यापार करना है, केवल उसको भारत की किसी एक बैंक में आकर अपना एक अकाउंट खुलवाना है जिसका नाम है वॉस्त्रो अकाउंट, जिसमें Indian Rupee के साथ वो एक्सचेंज करेगा। हम ये नहीं कह रहे कि तुम दिरहम दो हम अकाउंट में ये देंगे, तुमने अपना दिनार दिया हम ये करेंगे, ना, हम तो रुपया लेंगे रुपया देंगे। हम rupee को इंटरनेशनली स्थापित करेंगे क्योंकि हम दुनिया के सबसे बड़े बाजार हैं, और जब हम सबसे बड़े बाजार हैं तो ऐसी स्थिति में rupee trade settlement mechanism Tajikistan, Cuba, other interest अपना शो कर चुके हैं। दिसंबर 16 की खबर है, आज से 3 दिन पहले की। अर्थात हमारे साथ में Tajikistan, Cuba, Luxembourg, Sudan have begun talking to India about using the rupee trade settlement mechanism. कि सर हम आपके साथ रुपए में व्यापार करना चाहते हैं, आपका ही रुपए में सामान खरीदेंगे, आपके रुपए में सामान बेचेंगे। india ये नहीं कह रहा कि मैं तुम्हारी करेंसी को भी वैल्यू दूंगा। ध्यान से समझना, बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है। हम एक्सचेंज की बात नहीं कर रहे हैं, कि भाई तुम्हारी करेंसी हमारी, हमारी करेंसी तुम्हारी, ना हमारी करेंसी रुपया हम इसी में देंगे और इसी में लेंगे, हम डॉलर पे विश्वास नहीं कर रहे हैं। चीन ने यह काम करने के लिए बहुत पैसा लुटाया और हमने केवल इज्जत से काम करा लिया। चीन ने यही सब काम करने के लिए दुनिया भर को अपने डेट ट्रैप में फंसाया, जा जा करके अपनी करेंसी पकड़ाई कि साहब ये पकड़ लो रेनमिम्बी, मैं इन्हीं से करूंगा, ये पकड़ लो युआन, यही देना, सबको कर्जा दे दिया जा जा करके, सब खा के चौपट व्यवस्था कर गए, बोले नहीं चाहिए तेरा काम हो गया, सत्तर परसेंट पैसा मार्केट में फंस गया। इंडिया ने कुछ नहीं किया, इंडिया ने केवल इतना बोला मैं ये चाहता हूं, चाहता हूं मेरे साथ व्यापार करना है, मैं बाजार हूं और मेरे पास रोकड़ा Indian Rupee है, बेचना है तो बेचो नहीं तो कहीं और जाओ, सब बेचना है, बेचना है तो आ जाओ। इंडियन सीधा सा कर दिया। Government is looking to bring countries that are short of dollar into the mechanism. जिनके पास डॉलर नहीं है आओ हमारे पास, हम आपको साथ में बिठा करके डॉलर की जगह कोई और विकल्प दे देंगे। Indian Rupee गोज ग्लोबल, तभी तो ये न्यूज छपती है कि अब हमारी करेंसी वैश्विक करेंसी बनने की तरफ जा रही है, क्योंकि इतने सारे देश हमारे साथ इंटरेस्ट साझा कर चुके हैं। Rupee trade with Sri Lanka and Mauritius soon, हम इसी में इनके साथ व्यापार करेंगे। उम्मीद है कि अब आपको ये बात अच्छे से समझ में आ गई हो। कुछ देश जो हमसे बड़ी मात्रा में व्यापार करते हैं, जैसे यूएई है, सऊदी है, ये खुद की रकम को भी इज्जत दिलवाना चाहते हैं, ठीक है दे देंगे। हम डॉलर पर इसलिए विश्वास नहीं चाहते क्योंकि डॉलर असल में दिक्कत खड़ी क्या कर देता है कि वो हमारे फॉरेक्स को खत्म कर देता है। डॉलर के भाई पता चल रहा है किसी भी कारण से डॉलर का भाव चढ़ गया, डॉलर का भाव चढ़ गया, हम खामा खा मर गए, चीटी पैसे रेसी पिट गई, मतलब समझ में ही नहीं आ रहा यार, तुम्हारा डॉलर चढ़ता है, हमारे यहां सब महंगा हो जाता है, क्योंकि ओवर डिपेंडेंसी है ना। हम व्यापार अमेरिका से करें, जो हमारा लगभग आने जाने का कुल मिलाकर डेढ़ सौ बिलियन डॉलर का व्यापार है अमेरिका से, उतना ही प्रभावित होना चाहिए ना डॉलर के कारण। हमारा हर व्यापार, हम तेल खरीदे तो डॉलर के कारण महंगा हो गया। अगर हमसे कोई पूछे तेल महंगा क्यों हुआ, सर Indian Rupee गिर गया डॉलर के मुकाबले, तो यार डॉलर से तो हम अमेरिका से व्यापार करते हैं। नहीं सर, आप आपस में भी तो डॉलर से ही करते हैं। तो बोले इसका रूट निकालो, फिर इसका रूट क्या हो सकता है, सरकारों को कदम उठाना पड़ेगा। हमने उठा लिया जुलाई दो हज़ार बाईस में, परिणाम सामने है। उम्मीद है आप सभी साथियों को बेहतरीन तरीके से अब यह बात समझ में आ गई होगी। फिलहाल के लिए आप इतना समझ लीजिए कि हम जिस तरह से आगे निकल रहे हैं उसके परिणाम ही हैं कि भारत के अंदर रूस की एक बैंक आती है, इंडिया की यस बैंक में आकर खाता खोलती है, जो कि वोस्त्रो अकाउंट कहलाते हैं, कि इंडिया की rupee में ही पैसा लेंगे और देंगे साहब। ठीक है, मजा आ गया तो एक बार सेशन को शेयर कर दो, जानकारी पसंद आई है तो सभी साथियों से साझा कर दो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो। हमारा रेफरल कोड है ANKIT10, जिसका यूज करके अनअकैडमी का कोई भी subscription आप लें, बेस्ट subscription इंडिया के टॉप एडुकेटर्स। यदि आपकी नज़र में हम ठीक ठाक हैं तो हमारे जैसे बहुत सारे टीचर्स आपको मिल करके UPSC की तैयारी करा रहे हैं। और UPSC की तैयारी के अंदर प्लस का कॉम्बिनेशन, जिसमें प्रीलिम्स, मेंस और ऑप्शनल, बहुत ही नॉमिनल कीमत पर आपको 58,000 के अंदर तीन महीने की एक्सटेंडेड एक्सटेंशन के साथ उपलब्ध कराया जा रहा है, जिसमें प्रीलिम्स, मेंस और ऑप्शनल बहुत सारे टीचर्स के साथ लाइव पढ़ने का मौका, पूरा कोर्स कंप्लीशन के साथ, पूरी किताबें, पूरा लाइव सेशन, बहुत अच्छे से इंटरेक्टिव क्लासेस, प्रीलिम्स मेंस की टेस्ट सीरीज और ऑप्शनल्स के बहुत अच्छे अच्छे ऑप्शंस, ये सारी चीज़ें आपको बहुत ही नॉमिनल कीमत पर उपलब्ध हो रही हैं। सबसे बड़ी बात, आप घर पर रहकर अपनी मनोवांछित जगह पर बैठकर पढ़ाई कर पाते हैं। अब अच्छा कंटेंट इतना अच्छा अगर आपको मिले तो आप इसको जरूर मौका दें, ठीक है। और यदि आप इसके आसान किश्तों में भी लेना चाहते हैं तो बिना ब्याज की ईएमआई आपको लिए अनअकैडमी ऑफर करता है। Four thousand three hundred sixty four rupees per month में आपको कोर्सेज उपलब्ध हो जाते हैं आसान किश्तों पर। फिलहाल के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखें, धन्यवाद।